जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे गणगौर के पर्व के बारे में, इसकी संपूर्ण पूजन विधि आदि के बारे में। गणगौर का त्यौहार राजस्थान के साथ साथ मध्य प्रदेश के निमाड़ अंचल में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। इसके साथ ही राजस्थान के मारवाड़ी जहाँ जहाँ बसे हैं, वे अपनी परंपरा को जीवित रखते हुए उस जगह ही गणगौर का पर्व बड़ी ही धूमधाम से मनाते हैं, क्योंकि भारत तो हमारा रंग बिरंगे संस्कृति का देश है। गणगौर की पूजा और व्रत चैत्र शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि के दिन किया जाता है। इसे गौरी तृतीया व्रत या सौभाग्य गौरी व्रत भी कहते हैं। गणगौर का त्यौहार दो शब्दों से गणगौर शब्द बना हुआ है। गणगौर जिसमें गण शब्द का मतलब होता है शिव और गौर का मतलब होता है गौरी या माता पार्वती। गणगौर पूजा में भगवान शिव और देवी पार्वती की पूजा की जाती है। इस दिन भगवान शिव ने पार्वती जी को तथा पार्वती जी ने सभी स्त्रियों को सौभाग्य का वरदान दिया था। इसी के प्रतीक के रूप में गणगौर का त्यौहार मनाया जाता है। यह मुख्यतः महिलाओं का त्यौहार है। शादीशुदा महिलाएं पति के स्वास्थ्य और लंबी उम्र की कामना में यह व्रत करती हैं। वहीं कुंवारी लड़कियां अच्छे पति की कामना से इस व्रत को करती हैं। गणगौर पूजा या पूजन होली के दूसरे दिन से शुरू होकर चैत्र शुक्ल की तृतीया तिथि तक चलता है। सोलह दिन तक रोजाना गणगौर की पूजा की जाती है। यह पूजा लड़कियों और महिलाओं द्वारा की जाती है। नवविवाहिता पूरी विधि सहित सखी सहेलियों व भाभियों के साथ गणगौर की पूजा पीहर में करती हैं। सोलह दिन लड़कियां सुबह धूप और फूल बगीचे से लेकर आती हैं और उस धूप से पूजा करती हैं। धूप लाने और उससे पूजा करने का, पाटे का गीत, गणगौर की कथा आदि मेरे चैनल पर पहले से अपलोड है, तो आप गणगौर की प्लेलिस्ट में जाकर देखिएगा, आपको वहाँ पर संपूर्ण जानकारी मिलेगी। और इसके साथ ही मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनके लिंक दे दूँगी, तो आप वहाँ से भी देख सकते हैं। जहाँ पूजा करते हैं वह पार्वती जी का पीहर माना जाता है। पूजा के बाद गणगौर का विसर्जन किया जाता है। विसर्जन करने का मतलब होता है पार्वती जी को ससुराल भेजना। विसर्जन वाले दिन सुबह चूरमे का भोग लगाया जाता है और शाम को उनका विसर्जन किया जाता है। अच्छे से गौर गणगौर का बाना निकाला जाता है, धूमधाम से नाच गाना आदि किया जाता है। लड़की के शादी के पहली बार की गणगौर अपने मायके में मनाती है। गुने तथा सास के कपड़ों का बायना निकालकर ससुराल में भेजती है। यह विवाह के प्रथम वर्ष में ही होता है। बाद में हर साल गणगौर लड़की अपने ससुराल में ही मनाती है।
गणगौर पूजन के समय महिलाएं गौरी जी की कथा भी कहती हैं। चंदन, अक्षत, धूप, दीप, नैवेद्य आदि से गौरी का विधि पूर्वक पूजन करके सुहाग की सामग्री को अर्पण किया जाता है। फिर भोग लगाने के बाद गौरी जी की कथा कही जाती है। गौरी जी का पूजन दोपहर को होता है। इसके पश्चात केवल एक बार भोजन करके व्रत का पारण किया जाता है। जो सिंदूर महिलाएं गौरी माता को अर्पित करती हैं, उसी सिंदूर से अपनी मांग भरती हैं। ये बहुत ही सौभाग्यशाली माना जाता है।
तो इस वीडियो में आज हमने जाना गणगौर पूजन के बारे में और इसकी क्या विधि होती है, विस्तृत विधि और पूजा के सामान के लिए आप मेरा अगला वीडियो देखिएगा ज़रूर। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। चैनल पर यदि आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। गणगौर के और भी जानकारी के लिए प्लेलिस्ट में गणगौर की प्लेलिस्ट देखना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गणगौर की पूजन सामग्री, उद्यापन विधि आदि का नया वीडियो लेकर मिलती हूँ मैं आपसे। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।